झूठ और भ्रम के बेशरम रंग। और मेरे साथ बातचीत करने के लिए एक तरफ जुड़ रहे हैं बीजेपी के सांसद वरिष्ठ प्रवक्ता डॉक्टर sudhanshu trivedi, जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए। स्वामी दीपांकर आध्यात्मिक गुरु, उनका भी अभिनंदन है। इनकी भिक्षा यात्रा चल रही है एक महीने से, उसके लिए भी इनका अभिवादन है जोरदार तालियों के साथ। मेरे साथ निगत अब्बास हैं, सामाजिक कार्यकर्ता है जानी मानी, उनका अभिनंदन है। मेरे साथ डॉक्टर शोहेब जमाई है, उनका अभिनंदन है, जाने माने मुस्लिम चिंतक। मेरे साथ साजिद रशीदी है, मुस्लिम धर्मगुरु, उनका अभिनंदन है। मेरे साथ जुनैद हैरिस हैं जो कि प्रोफेसर हैं, उनका भी स्वागत है। आप तमाम लोगों का स्वागत है और जोरदार तालियां जनता जनार्दन के लिए, देश के युवाओं के लिए। मैं सबसे पहले डॉक्टर sudhanshu trivedi इस चर्चा की शुरुआत आपसे करना चाहता हूं। जब झूठ और भ्रम की बात आती है और उसके बेशरम रंग की बात आती है, साल बदल जाता है लेकिन हाल नहीं बदलते। अब अब्दुल बारी सिद्दीकी को ऐसा लग रहा है कि अपने बच्चों को उनको कहना पड़ता है कि वहीं का वीजा ले लो, वहीं की सिटीजनशिप ले लो और वहीं नौकरी भी कर लो, यानी विदेश में। भारत अब रहने लायक नहीं रहा।
जो ये कह रहे थे कि वहीं की नौकरी ले लो, इनसे पूछे वहीं मतलब कहां, निजाम मुस्तफ़ा वाले देश में या काफिरों के देश में? ये तो पूछिए कहां चाहिए, सीरिया में, इराक में, लीबिया में, इजिप्ट में, कहां पे चाहिए? या इंग्लैंड में, अमेरिका में चाहिए, या यूरोप में चाहिए, जिसको नेस्तनाबूद करने की कस्में खाते हैं जनाब। इसलिए मैं कहना चाह रहा हूं, ईमानदारी की बात तो यह है कि हिंदुस्तान की बात ना हमारी ना किसी और की। दुनिया के एक बहुत बड़े जर्नलिस्ट हैं मार्क टेली, जो बीबीसी के संवाददाता रहे, 26 साल भारत में रहे। उन्होंने अभी 2019 में लिखा है, बहुत पुरानी बात नहीं है। उन्होंने लिखा Muslims in India are the luckiest. उन्होंने कहा भारत के मुस्लिम सर्वाधिक भाग्यशाली हैं। क्यों? उन्होंने उसका उदाहरण दिया कि मैं 26 साल निजामुद्दीन एरिया में रहा और एक तरफ हजरत निजामुद्दीन औलिया की दरगाह थी और सामने तबलीगी जमात का ऑफिस। उन्होंने कहा दुनिया में कोई दूसरा मुस्लिम देश होता तो 26 साल एक साथ नहीं रह सकते थे, किसी एक ने दूसरे को खत्म कर ही दिया होता। पर भारत के मुसलमान इसलिए भाग्यशाली हैं कि वो अपने मजहब में जैसे चाहें वह इबादत कर सकते हैं। इसलिए मैं कहना चाहता हूं दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मुस्लिम आबादी का देश है भारत, पर यह इकलौता देश है जहां मस्जिदों में धमाके नहीं होते। अन्यथा ये बताइए जहां 100% मुस्लिम मेजॉरिटी है वहां पे क्यों हमें काबुल में धमाके सुनाई पड़ते हैं?
लेकिन मेरा मेरा काउंटर सवाल है, मैं आपको मेरा काउंटर सवाल है कि मेरा काउंटर सवाल है कि अब्दुल बारी सिद्दीकी जैसे वरिष्ठ नेता को, जो फॉर्मर मंत्री है, इस समय आरजेडी की सरकार है, शासन है बिहार के अंदर, उसको यह वक्तव्य देना पड़ रहा है, मजबूरी क्या होगी?
इसलिए मैं बताता हूं मैं क्यों देना पड़ रहा है। देखिए, आजादी के बाद एक बहुत बड़ा षड्यंत्र हुआ कि मुसलमानों के मन में खौफ पैदा करो और उस खौफ के बेस के ऊपर वोट प्राप्त करो, अन्यथा आजादी के समय पढ़ाई लिखाई डेवलपमेंट में, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन में मुस्लिम अन्य जगहों से बहुत आगे थे और 70-75 साल में पीछे होते चले गए, क्योंकि इन सारे तथाकथित सेकुलर दलों का एजेंडा है मुसलमानों में डर पैदा करके उनका वोट प्राप्त करो। हमारा विचार है कि उनमें विश्वास पैदा करके वोट प्राप्त करो।
बड़ी इंपॉर्टेंट बात है ये। जी जी
इसीलिए मैं एक लाइन भी कहना चाहता हूं, इसीलिए हम डॉक्टर कलाम के साथ खड़े होते हैं।
इसीलिए हम बिस्मिल्लाह खां के साथ खड़े होते हैं। इसीलिए हम जितने पढ़े लिखे और साइंटिस्ट मुस्लिम हैं उनके साथ हम खड़े होते हैं और ये लोग अपराधियों और आतंकवादियों के साथ खड़े होते
ठीक है, मैं मैं सीधा रुख करता हूं, ये विश्वास क्यों नहीं हो पा रहा, या फिर साल बदल जाता है लेकिन डर की दुकान का हाल नहीं बदलता? मेरा सीधा सवाल है, अब तो उन्नीस सौ बावन के बाद रामपुर में भी भारतीय जनता पार्टी जीती है, वहां मुसलमानों ने वोट दिया ही ना भारतीय जनता पार्टी को, आंकड़े निकल के आए, गुजरात में भी मिला वोट, तो डर की दुकान वालों को समझ क्यों नहीं आ रहा है ये कि देश बदल रहा है ये?
मैं
अब
मैं देखिए अपने काबिल दोस्त डॉक्टर सुधांशु जी के भाव का बड़ा सम्मान करता हूं और इन्हीं को समर्पित एक बात देश के युवाओं को कि अब के जो फैसला होगा वो यहीं पर होगा, अब के जो फैसला होगा वो यहीं पर होगा। हमसे अब दूसरी हिजरत नहीं होने वाली, यानी माइग्रेशन, हमसे अब दूसरी हिजरत नहीं होने वाली, ना हम सफ़र से ना किसी हम नशी से निकलेगा, ना हम सफ़र से ना किसी हम नशी से निकलेगा, हमारे पाँव का कांटा है हम ही से निकलेगा, हम ही से निकलेगा। तो थोड़ी हार्डशिप है, माना है, लेकिन ये जो देश है, यही हमारा देश, यही हमारी असली हकीकत है। और कौन छोड़ के जा रहा है? एक राजनीतिक बयान को अगर आप धर्म के आईने से देख लेंगे, राष्ट्रीय जनता दल का कोई दूसरा नेता, मान लीजिए कोई पंडित जी अगर देते, कोई ब्राह्मण देता ऐसा बयान, कोई विपक्ष का नेता, तो धर्म नहीं आता। तो एक धर्म को अब देखिए, मुझे
उन्होंने स्पेसिफाई करा कि अब ये हम लोगों जैसे हम लोगों के लिए रह, रहने लायक नहीं बचा है ये देश।
ठीक है, हम लोग में विपक्ष भी आ सकता है, बहुत सारे विपक्ष के नेताओं को धमकियां दी गई, उनके बाल बच्चों को, मुझे भी धमकी दी जाती है सोशल मीडिया पे कि ये कर देंगे फैमिली परिवार पे। अब मेरा ये मानना है कि देखिए, बयान तो यहाँ से कंगना रनौत ने दी कि भाई उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद नहीं हुआ, दो हज़ार चौदह में हुआ, यानी सत्तर सालों से, यानी जो लोग थे प्रधानमंत्री वो गुलामी कर रहे थे, यानी अटल बिहारी वाजपेयी भी जो मंत्री, जो जो प्रधानमंत्री थे। अब आप इस तरह का बयानबाजी देते हैं, लेकिन एक चिंता जो मैं दूसरी बात इस पर रख रहा हूं कि चिंता एक है, जिस तरीके से बेरोजगारी दर बढ़ी है, और स्टैनली ग्लोबल की एक रिपोर्ट है, इसको पढ़िएगा जरूर।
जी। आपको लग रहा है अब्दुल बारी सिद्दीकी को बेरोजगारी का डर सता रहा था और तभी उन्होंने बच्चों को
जिसलिए नौकरी विदेश
नहीं, मैंने कहा इसको इस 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 दिशा पे एक थोड़ा युवाओं को सोचने का मौका दीजिए।
विदेश भेज दिया? कमाल क्या लॉजिक दे रहे हैं आप भी जनाब।
युवा है, मैं तीस सेकंड में अपनी बात खत्म करूं कि भारत सरकार ने खुद लोकसभा में यह कहा कि पिछले सात सालों में साढ़े आठ लाख भारतीयों ने भारत की नागरिकता त्याग दी, सिटीजनशिप त्याग दी, और पिछले तीन सालों में यहां से लगभग पांच लाख, सिर्फ दो हज़ार इक्कीस में डेढ़ लाख, और स्टैनली ग्लोबल की रिपोर्ट कहती है कि आठ हजार करोड़पति अरबपति भारतीयों ने नागरिकता।
अरे युवा सोच रहे हैं जी, ठीक है
अब ये अरबपति करोड़पति जो आठ हजार है कौन है, इनका भी देखा जाए कि यहाँ पे कमाए खाए सब कुछ अरबपति बने और देश को छोड़ के चले। तो अगर इस तरह की बात होगी तो देशद्रोही होगी।
जी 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 आप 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 आपने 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 लगभग ढाई मिनट बोला, अपनी बात को रख लिया, ओके।
इसलिए इसको आप मत जोड़िए धर्म के लबादे से, इसको एक विपक्ष।
Okay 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 Swami Dipankar जी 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 टाइम लिमिट को फॉलो करिए स्वामी दीपांकर।
विपक्ष के आईने की तरह एक राजनीतिक बयान की तरह जोड़िए। बहुत बहुत शुक्रिया।
मैं मात्र इतना ही कहूँगा कि कांटा निकालना ही है तो कांटा निकाला जाए। अब बे अब बेवजह
निकलेगा, सत्ता बदलेगी तो निकलेगा।
क्या सत्ता बदलेगी तो कांटा निकलेगा?
ये आदत
किस कांटे की बात कर रहे हैं आप? स्पेसिफाई कर दीजिए।
देखिए, एक घुटन तो है कि भाई विपक्ष का जो स्पेस है, जो जनता को आप नहीं नहीं देखिए,
ना ना विपक्ष की आड़ में मत असली बात मुद्दे को छुपाइए।
चलिए खैर मैं
आप जो भी अगर
ठीक है अब आपके
कहता हूँ ये बात कुछ नहीं
सत्ता के साथ नहीं है उसके साथ परेशानी है।
बीच में नहीं बोले वो।
ये कुछ नहीं किंवदंतियाँ हैं दादा बोलते रहेंगे बीच बीच में। बोलने सबका अपना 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 टर्म है बोलिए।
वो कह रहे हैं सरकार बदलेगी तो कांटा निकल जाएगा।
पर मैं कहूँगा कि कांटा निकालना ही है तो कांटा निकाला जाए बेवजह जहर ना फैलाया जाए। जिसकी आदत हर हर व्यक्ति को तकरीबन तकरीबन मैं देखता हूँ मुझे लगता है ये विचार कि भारत में अब खतरा है ये विचार भारत के लिए खतरा।
बहुत बढ़िया।
आप समझ रहे हैं? भारत में अब आपको खतरा है ये विचार भारत के लिए खतरा है। और रमेश भाई क्यों मुझे इस भिक्षा यात्रा को करने की आवश्यकता पड़ी? जो जातियों में खंडित सनातन है। अच्छा एक रोचक बात अगर आप आज्ञा दे तो मैं कह दूँ सुधांशु भाई इसमें भिक्षा दाल चीनी चावल आटा की नहीं है।
जी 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 तीस सेकंड बोलिए।
इसमें भिक्षा है जो जातियों में बटा सनातन है वो एक हो और मुझे वो भिक्षा चाहिए। मुझे यह भिक्षा नहीं चाहिए कि आप सत्तर साल से ठाकुर हैं गुजर हैं यादव हैं बनिया है ब्राह्मण है नहीं हिंदू मतलब हिंदू बात खत्म यह भिक्षा होती है। और मुझे लगता है और मुझे लगता है मुझे लगता है जब आप एक होते हैं तो आपके एक होने का विचार सामने के लिए खतरा हो जाता है। वरना आप बेवजह एक खतरे के माहौल से जीते हैं। आप सोचिए ना कि उपेक्षित कौन होता रहा।
जी। लेकिन अभी तो खतरा अब्दुल बारी सिद्दीकी को लग रहा है ना।
उपेक्षित होता कौन रहा अमीश भाई? कभी अपने दिल पर हाथ रखकर सोचिए। ए से लेकर जेड तक अपमानित हो हम, हमारे देवता, हमारे आराध्य, हमारे पूर्वज। और छोड़िए, जो झारखंड में शिखर जी हैं, जो महावीर के अनुयायी हैं, उसे पर्यटक स्थल में डाल दिया। क्या मेरा धर्म स्थल पर्यटक स्थल हो सकता है? और मैं एक बात कहूँगा, मेरी तो आदत है और मुझे लगता है कि मुझे बोलना चाहिए। मैं आपसे एक प्रश्न पूछता हूँ और आपको संबोधित करते हुए पूछता हूँ। आप सब में अलग अलग नाम होंगे अलग अलग कास्ट होंगी। क्या आप लोग नहीं चाहते कि एक हिंदू होकर रहे? चाहते हैं या नहीं? कम से कम इसमें तो बोलिए, चाहते हैं या नहीं? तो एक भिक्षा, एक, अरे भाई साहब,
ये तो कम्युनल बात हो गई, तो सांप्रदायिक बात,
नहीं नहीं उन्होंने उसमें उन्होंने
सनातन होकर रहना क्या?
ये क्या है?
उन्होंने बोला कि हिंदू
तो मैं बोलूं कि मुसलमान एक साथ हो जाएं,
सनात, सनातन नहीं
जी जी।
इकट्ठे हो जाएं, क्या ऐसे चलता है?
भाई, मैं जातियों को
तो होता ही है। नहीं
देश जो
एक करने,
उन्होंने किसी
है वो,
मैं जातियों को एक,
विचार के लिए नहीं बोला उनके आपको ऑब्जेक्शन क्या है?
अरे भाई आदिवासी समाज अलग है, बहुत सारे नहीं,
ऑब्जेक्शन क्या है?
मैं जात।
ये एक सांप्रदायिक बात है।